Vakya dvara ling nirnay देखेंगे। अभी तक हमने देखा है कि लिंग, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग पहचानने के नियम, स्त्रीलिंग पहचानने के नियम, कौन शब्द पुल्लिंग है, कौन शब्द स्त्रीलिंग है, इसका निर्णय कैसे कर सकते हैं, परीक्षाओं में कैसे निर्णय ले सकते हैं कि कौन शब्द पुल्लिंग है, कौन स्त्रीलिंग है। कुछ नियम बताए गए, अकारांत, इकारांत, ह्रस्व इकारांत, दीर्घ इकारांत, उसके अपवाद भी। आज एक हम ये देखेंगे कि वाक्य में शब्द का प्रयोग करके कैसे हम लिंग निर्णय कर सकते हैं। संबंध कारक, विशेषण और क्रिया के प्रयोग से लिंग का निर्णय कैसे करते हैं। एक उदाहरण लेते हैं। राम की गाय चरती है। दूसरा उदाहरण है, इस वाक्य में देख रहे हैं कि राम की गाय चरती है और राम का घोड़ा दौड़ता है। यहाँ राम है दोनों में, लेकिन यहाँ की है और यहाँ का है, दोनों में कुछ अंतर हो सकता है, तभी की है, यहाँ का है, यहाँ गाय है, यहाँ घोड़ा है। क्रिया में यहाँ चरती है, यहाँ दौड़ता है। तो हम देख रहे हैं कि गाय के चलते यहाँ की है, आगे वाले जो शब्द हैं यहाँ तो एक ही है, यहाँ भी राम है, यहाँ भी राम है, लेकिन आगे वाला जो शब्द है यहाँ गाय है, यहाँ घोड़ा है, इसलिए अंतर आ रहा है। यहाँ की है, यहाँ का है, राम के चलते तो अंतर है नहीं। तो निश्चित रूप से संबंध कारक की जो विभक्ति है, वो बता रही है आगे वाले शब्द के बारे में, आगे वाले शब्द के लिंग के बारे में बता रही है। क्योंकि लिंग के अध्ययन के समय हम ये जान चुके हैं कि गाय स्त्रीलिंग है, घोड़ा पुल्लिंग है। तो निश्चित रूप से इसके चलते की है और इसके चलते का है। लिंग निर्णय के समय हमने यह देखा भी है, अपवाद को छोड़ करके इकारांत, दीर्घ इकारांत शब्द जो हैं वो स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे नदी, तो की इकारांत है, स्त्रीलिंग हो गया। का पुल्लिंग है, जैसे घोड़ा का, राम का घोड़ा। तो एक नियम यह है कि संबंध कारक की भी जो विभक्ति है, संबंध कारक की विभक्ति कौन कौन है? का, के, की, का, के, की, ना, ने, नी, रा, रे, री, रा, रे, री। का, के, की, जैसे का आया तो पुल्लिंग, की आने पर स्त्रीलिंग, के बहुवचन में या आदर्श सूचक में, ना, ने, नी, ना पुल्लिंग में, नी स्त्रीलिंग में, जैसे अपना, अपनी, अपने, रा, रे, री, हमारा, हमारे, हमारी। तो जहां ये है का, ना, रा, इस विभक्ति के बाद जो शब्द आ रहा है वो पुल्लिंग है। और की, नी, री, जैसे राम की, अपनी, हमारी के आगे आने वाले शब्द जो होंगे वो स्त्रीलिंग होंगे। एक लिंग निर्णय, लिंग पहचान का एक नियम है। संबंध कारक की जो विभक्ति है वो संज्ञा का संबंध संज्ञा या सर्वनाम से दर्शाने पर लिंग का निर्णय हो पाता है। तो निश्चित रूप से की है तो आगे वाला शब्द गाय स्त्रीलिंग है, का है घोड़ा पुल्लिंग है। राम की माता, यहाँ खाली स्थान दे दें भरने के लिए तो भी भरेंगे वहीं। यहाँ गाय है, राम है तो की भरना है, राम की गाय, का भरिएगा गलत होगा। राम यहाँ घोड़ा है तो का भरना पड़ेगा, राम का घोड़ा।
तो एक तो हुआ कि संबंध कारक की जो विभक्तियाँ हैं वो लिंग के बारे में सूचना देती हैं हमें। दूसरा एक उदाहरण इसमें देख रहे हैं, स्त्रीलिंग है गाय तो चरती, घोड़ा पुल्लिंग है इसलिए दौड़ता। यहाँ भी जैसे की है वैसे चरती, का है वैसे दौड़ता। यहाँ से इसका कुछ मेल लग रहा है। और गाय चूंकि कर्ता कारक है, कारक पढ़ेंगे तो देखेंगे इस वाक्य में गाय ही करता है। कौन चरती है? गाय। कौन दौड़ता है? घोड़ा। क्रिया कर्ता के अनुसार होती है, उसके लिंग वचन के अनुसार क्रिया का रूप होता है। गाय स्त्रीलिंग है इसलिए चरती है, तो क्रिया भी बता रही है, क्रिया भी सूचना दे रही है कि कर्ता स्त्रीलिंग है। तो क्रिया का भी प्रयोग करके हम लिंग का निर्णय करते हैं। चरती है, उसकी माँ खाना बनाती है, बनाती है स्त्रीलिंग है माँ। उसके पिताजी आ रहे हैं, आ रहे हैं पुल्लिंग है, आ रही है स्त्रीलिंग। क्रिया भी बता रही है कि कर्ता जो है वो पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है। तो एक तो हुआ नियम की संबंध कारक की विभक्ति से हम पता लगा लेते हैं। परीक्षाओं में आता है कि निम्नलिखित शब्दों का लिंग निर्णय वाक्य में प्रयोग के द्वारा कीजिए, वाक्य में प्रयोग करके दिखाइए कि स्त्रीलिंग है। अब गाय का लिंग निर्णय करना है वाक्य में प्रयोग द्वारा, हम कर दें प्रयोग, यह एक गाय है तो नहीं हुआ लिंग निर्णय। उसके लिए तीन बातें ध्यान में रखनी पड़ेंगी कि गाय में संबंध कारक की विभक्ति गाय के आगे लगाइए, संबंध जोड़िए किस संज्ञा सर्वनाम से, संबंध दर्शाइए गाय का, तो पता चल जाएगा कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। जैसे मैंने संबंध दर्शाया कि राम की गाय, अब यह एक गाय है, ऐसे हम वाक्य बनाते हैं, या यह एक घोड़ा है, क्या अंतर हुआ? यह वाक्य लिंग के बारे में कोई सूचना नहीं दे रहा है। ऐसा यदि हम वाक्य प्रयोग कर देते हैं, वाक्य में प्रयोग द्वारा लिंग निर्णय कीजिए का मतलब ये नहीं कि वाक्य में शब्द का प्रयोग कर दें केवल, उसके साथ तीन काम करना पड़ेगा। या तो गाय का संबंध दिखाइए किसी संज्ञा सर्वनाम के साथ, या गाय के साथ क्रिया शब्द जोड़िए या कोई गाय का विशेषण दीजिए। यह एक गाय है, बना दिए, लिख दिए कि स्त्रीलिंग गलत है वाक्य प्रयोग। इसलिए संबंध दिखाइए किसी से। यह एक घोड़ा है, यहाँ कोई नहीं बता रहा है कि गाय स्त्रीलिंग है या घोड़ा स्त्रीलिंग, यह एक यह एक है क्या? इसलिए संबंध कारक की विभक्ति दीजिए तो लिंग निर्णय होगा कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। दूसरा मैंने दिखाया कि गाय चरती है, वाक्य प्रयोग द्वारा लिंग निर्णय कीजिए, केवल इतना ही लिख देते हैं कि गाय चरती है तो हो गया पता कि गाय स्त्रीलिंग है। चरती है, क्रिया बता रही है कि कर्ता स्त्रीलिंग है। घोड़ा दौड़ता है, दौड़ता है, क्रिया बता रही है कि घोड़ा पुल्लिंग है। तो छोटे वाक्य में भी हम दिखा सकते हैं कि कैसे गाय स्त्रीलिंग है। अब ऐसा वाक्य नहीं प्रयोग करेंगे कि उसके बारे में कोई सूचना ही नहीं मिल रही है, तो निश्चित रूप से संबंध कारक से पता चल जाएगा। संबंध कारक के साथ वाक्य बनाइए, क्रिया लगा के वाक्य बनाइए, पता चल जाएगा कि कर्ता क्या है। कर्ता बनाइए, शब्द को क्रिया दीजिए उसके साथ। जैसे किताब का लिंग निर्णय करना है वाक्य प्रयोग द्वारा, तो बनाइए किताब फट गई, फट गई बता रहा है किताब स्त्रीलिंग है, किताब नई है, यह मेरी किताब है, संबंध कारक दिया मैंने मेरी, वो बता रहा है किताब स्त्रीलिंग है। तो क्रिया के साथ प्रयोग कीजिए, संबंध कारक के साथ प्रयोग कीजिए, पता चल जाएगा कि वाक्य में प्रयोग करने से शब्द का लिंग निर्णय हो गया। तो इस तरह का वाक्य बनाने से बचेंगे कि उससे लिंग निर्णय ही ना हो, वाक्य में प्रयोग तो हो गया। अब एक विशेषण के द्वारा लिंग निर्णय, इसे हम प्रयोग करते हैं। काला घोड़ा दौड़ता है। काला विशेषण, विशेषण में भी गुणवाचक विशेषण, कोई भी विशेषण लगा देंगे तो नहीं पता चल जाएगा। काला घोड़ा, काली घोड़ी, काला बता रहा है कि घोड़ा पुल्लिंग है, विशेषण उसके आगे या पीछे भी प्रयोग कर सकते हैं विशेषण को। मेरा घोड़ा काला है, यह घोड़ा काला है, बाद में भी प्रयोग किए हम, विशेषण का प्रेडिकेटिव यूज भी किए तो पता चल रहा है घोड़ा काला है या काला घोड़ा दौड़ रहा है, काली गाय चर रही है। यहाँ क्रिया नहीं देंगे तो भी हो जाएगा कि यह गाय काली है, न संबंध कारक है न क्रिया है इसके साथ, काली विशेषण बता रहा है कि गाय स्त्रीलिंग है। सीता एक अच्छी लड़की है, सीता एक अच्छी लड़की है। अब ये जो विशेषण अच्छी, ये जो शब्द है सीता के बारे में बता रहा है कि सीता स्त्रीलिंग है। अब हमने प्रयोग कर दिया कि सीता एक लड़की है, तो लड़की भी बता रहा है, वो भी विशेषण है कि स्त्रीलिंग है। अब हमने यदि प्रयोग कर दिया कि सीता पढ़ने में तेज है, अब इससे पता नहीं चल रहा है कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, वो तो राम का भी प्रयोग कीजिएगा तो वही आएगा कि राम पढ़ने में तेज है। तो ऐसे प्रयोग करना है वाक्य में जिससे लिंग का निर्णय हो जाए, इस तरह का विशेषण देना है। तो गुणवाचक विशेषण में अच्छा, काला, बुरा, ऊंचा, नीचा, लंबा, छोटा, ये डिफरेंस बताते हैं लिंग में, स्त्रीलिंग पुल्लिंग में। वह लंबा है, वह लंबी है। सीता अपने क्लास में सबसे लंबी लड़की है, लंबी बता रहा है कि स्त्रीलिंग है। राम अपनी कक्षा में सबसे लंबा लड़का है, लंबा बता रहा है कि पुल्लिंग है। तो सभी विशेषण का प्रयोग कर देंगे तो नहीं होगा। ईश्वर की कृपा से सब ठीक है। अब इसमें पूछा जाए कि कृपा स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग, तो ईश्वर की संबंध कारक लगा है कि इसलिए कृपा स्त्रीलिंग है। दया आपकी दया है, बोलचाल में हम लोग बोल रहे हैं स्त्रीलिंग पुल्लिंग। अब बोलने के क्रम में भी यदि स्त्रीलिंग पुल्लिंग का ख्याल नहीं रहा या मिस्टेक किए तो गलत बोल जाते हैं।
आपके दया से सब ठीक है। आपकी दया, आपकी कृपा, आपका स्नेह, तो बता रहा है कि स्नेह पुल्लिंग है। दही खट्टा है, खट्टा बता रहा है कि दही पुल्लिंग है। मोती चमकता है। बहुवचन में भी वैसे प्रयोग है। घोड़े दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं बता रहा है, घोड़े बहुवचन हो गया। गायें चर रही हैं, चर रही हैं बता रहा है कि स्त्रीलिंग है गायें। तो एक नियम है, औरत शब्द स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग, तुरंत विशेषण लगाइए, मोटी औरत, लंबी औरत। अब लंबा औरत नहीं कहते हैं हम, तो विशेषण बता रहा है कि औरत स्त्रीलिंग है। गंदा पानी मत पियो, गंदा बता रहा है कि पानी पुल्लिंग है। गंदी आदत जल्दी छोड़ो, गंदी बता रहा है कि आदत स्त्रीलिंग है। तो पूर्व में बताए गए नियमों के अलावे वाक्य में प्रयोग के द्वारा भी हम लिंग निर्णय करते हैं। धन्यवाद।